नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज 8 मार्च 2023 है और आज होली की त्यौहार का दिन है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपने घर पे सुरक्षित ढंग से होली मना रहे होंगे। बीटेट, सीटेट और एस्टेट पास शिक्षक अभ्यर्थियों की होली फिर से फीकी रह गई है। सरकार ने आश्वासन दिया था कि बजट सत्र के दौरान जो है होली से पहले आपका नए नियमावली कैबिनेट से पास हो जाएगा और उसके बाद जो है आपकी बहाली की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। लेकिन शिक्षक अभ्यर्थियों को फिर से एक धोखा मिली है और ये धोखा एक सालों से नहीं है दोस्तों, पिछले 4 वर्षों से शिक्षक अभ्यर्थियों को इस तरह से मूर्ख बनाया जा रहा है। मैं इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि हम लोग को किस तरह से माइंड को डाइवर्ट किया जाता है। पेपर कटिंग जो भी है, मंत्री से मिला हुआ आश्वासन हम लोग को जो है एक विश्वास पात्र होते हैं और वह फिर से विश्वास तोड़ते हैं। और ये एक बार नहीं, 3 से 4 वर्षों से ये कहानी सिलसिला चालू है। आप लोग को पता है कि 2019 में जो छठे चरण आया था तो उसका जो बहाली अभी तक पूरा नहीं किया गया है, अभी तक जो है उसका नियोजन चल रहा है। सरकार किस तरह से काम कर रही है, किस तरह से शिक्षकों की भर्ती करना चाहती है, हम लोग देख चुके हैं। अब जो है इंतज़ार नहीं हो पा रहा है, अब सब्र जो है टूट रहा है, सब्र की बांध अब टूटने वाली है। सभी शिक्षक अभ्यर्थी एक मीटिंग किए हैं और सभी शिक्षक अभ्यर्थियों तक ये मीटिंग का जो है डेट नहीं पहुंच रहा है। इसे 12 मार्च कहा जा रहा है कि पटना में जो है एक महा आंदोलन की तैयारी किया जा रहा है। उसका क्या है सत्यता अभी जो है लोगों से पूरी तरह से बात नहीं हुआ है, लेकिन मान के चलिए कि 12 मार्च से हो सकता है कि ये आंदोलन फिर से चालू हो। तो दोस्तों आप लोग जैसे भी हो, हम लोग का तो होली तो फीका रह ही गया है, लेकिन जिस तरह से हो अपने घर पे जो है होली मनाइए, कोई बात नहीं। हम लोग मूर्ख बनते आ रहे हैं तो एक साल से मूर्ख नहीं बनते आ रहे हैं, बहुत सालों से मूर्ख बनते आ रहे हैं, तो एक साल फिर से मूर्ख बन गए, इसमें क्या है। देखिए वैकेंसी तो आएगी ही, ये मान के चलिए, लेकिन लेट आएगा। हम पहले के वीडियो में मैं जो है कैलकुलेट करके पूरा देख लिया हूँ कि किस तरह से बहाली कब आने वाली है। पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए देख लीजिए, प्ले लिस्ट का जो है लिंक दिया गया है। तो कब बहाली आएगा, कब तक नियोजन होगा, देखिए जितना भी लेट होगा लोगों के लिए उतने तकलीफ होगा, क्योंकि जिसका भी थोड़ा सा कम कट ऑफ है ना उसको तो दिक्कत होगा नहीं होगा, क्योंकि 3 साल पहले सीटेट बीटेट पास हुए हैं। आज नए विद्यार्थी अच्छे अंक से पास हो रहे हैं। जिस तरह से सीटेट में धांधली हुआ है आप लोग देखे हैं कि कितना कितना नंबर सब लोग लाया है, तो कम कट ऑफ वाला तो ऐसे ही बाहर हो जाएगा। तो इसीलिए कह रहे हैं दोस्तों आप जागिए, अब जो है लगता है कि महा आंदोलन करना पड़ेगा। देखिए किस तरह से हम लोग को मूर्ख बनाया जा रहा है, उस पर थोड़ा सा ध्यान देते हैं। यह है Bihar 7th phase teacher vacancy latest update news. देखिए यहाँ पे क्या है, जितने भी पेपर कटिंग यहाँ पे दिया गया, देखिए क्या क्या दिया गया है। इन पेपर कटिंगों को जब हम देखते हैं तो हमको लगता है कि हम लोग को पेपर वाला भी बहुत अच्छा मूर्ख बनाया है, बहुत अच्छा। देखिए, अगर मान लिया जाए कि किसी पेपर में 1 लाख शिक्षकों की भर्ती के बारे में दिया गया है तो दूसरे पेपर में क्यों 94,000 हो जाता है, दूसरे पेपर में क्यों 89,000 हो जाता है, तीसरे पेपर में क्यों 2.25 लाख हो जाता है, चौथे पेपर में क्यों मतलब 3 लाख वैकेंसी हो जाता है। सब अपने अपने मन से पेपर वाले छापते रहते हैं। हम लोग को माइंड में यही जो है छप जाता है और हम लोग आश्वस्त हो जाते हैं कि चलो भाई अब वैकेंसी आने वाली है। एक नहीं दोस्तों, बहुत सारे, देखिए ना, इतने सारे पेपर कटिंग को जब आप देखेंगे ना तो आपको लगेगा कि वाह, हम लोग को 3-4 वर्षों से किस तरह से मूर्ख बनाया जा रहा है। देखिए, ये प्रधान शिक्षक वाला अभी इस पर रोक लग गया है, है ना। इस पर एक मैं स्पेशल वीडियो बनाया था कि जो प्रधान शिक्षकों की जो वैकेंसी निकली है उसका उस पर रोक लग गया है। उसका नियमावली पर पता है आपको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा क्या कहा गया है कि उसके नियमावली पर आपत्ति लिया जाए। आप भी जो है मेल कर सकते हैं क्या आपत्ति है उस पर। देखिए, मतलब पेपर कटिंग के माध्यम से ही हम लोग को जो है डाइवर्ट किया गया है माइंड को। देखिए, यहाँ पे 2 लाख से अधिक शिक्षकों के बारे में यहाँ पर कहा गया है। आज जितने भी यूट्यूबर के थंबनेल यहाँ पे देख रहे हैं, देखिए ये सब तो यूट्यूबर वाला को हम तो ये नहीं कह सकते हैं वे फेक न्यूज़ है। जो पेपर में आता है, जो मंत्री आश्वासन देते हैं, वही न्यूज़ तो हम लोग करते हैं। तो वे न्यूज़, तो इस न्यूज़ से आपको जो है जानकारी मिलती है कि हाँ भाई क्या हो रहा है अभी, क्या लेटेस्ट न्यूज़ है। लेकिन जो ये मंत्री लोग जो बोलते हैं, देखिए, तो इन लोग को बात का कोई भरोसा नहीं है ना। इसका मतलब तो यही हुआ कि इन लोग को बात पे कोई भरोसा नहीं है, बोलते कुछ और है, करते कुछ और है। और ये एक सालों से नहीं, ये बहुत लगभग 3-4 सालों से हम लोग को मूर्ख बनाते आ रहे हैं। ये देखिए आंदोलन वाला है, इधर हम लोग आंदोलन किए थे और पिटाए थे भी, बहुत मार मारा था सब पुलिस वाला। ये सब भूलने योग्य नहीं है दोस्तों। जितना भी हम लोग किए हैं आज तक, आंदोलन भी किए, बहुत कुछ किए, लेकिन नहीं, कुछ होने वाला नहीं है। एकजुटता हम लोग में नहीं है, एकजुटता बनाना पड़ेगा दोस्तों, एकजुट होना पड़ेगा। ये देखिए, ये देखिए, ये जो बवाल हुआ था, है ना, याद है ना। ये देखिए लाठी वाला, पुलिस वाला। <laughs> अरे गजब हाल है भाई। देखिए ना, जितने भी हम लोग लेटेस्ट अपडेट पे यहाँ पे चलते हैं, हम लोग को याद ताज़ा हो जाता है कि कितने हम लोग जो है आंदोलन किए थे और कितना जो हम लोग मार खाए थे, कितना पटना में देखिए इतने सारे जो है भीड़ है। देखिए, तो कहीं ना कहीं आंदोलन के नाम पर भी हम लोग जब आते हैं तो हम लोग को ऐसा लगता है कि फिर से सरकार कुछ ना कुछ बोलकर और फिर टरकाएगी, हम लोग को आगे बढ़ाएगी। ऐसा लगता है कि दोस्तों अब क्या करें लोग। यहाँ देखिए क्या हो रहा है, ये सब देख देख कर ऐसा लगता है कि हम लोगों ने अच्छा आंदोलन किया था, लेकिन फिर भी हम लोग को सफलता नहीं मिला। तो अब दोस्तों देखिए, अब यहाँ पे चुनाव का माहौल है और चुनाव का माहौल में जब हम लोग आंदोलन करेंगे तो कुछ ना कुछ सरकार पर असर ज़रूर पड़ेगा, मेरा ये कहना है। अब जो आंदोलन होगा उस आंदोलन में हम लोग का अगर ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग देखते हैं कि हम लोग का जो है सरकार के ऊपर कुछ दबाव बनता है, तो हो सकता है कि नियमावली पास हो करा दे। क्योंकि देखिए विपक्ष वाला भी लगा हुआ रहता है, ये सारी बात विपक्ष सरकार को तो ऐसा ही लगता है, कोई भी आंदोलन करने जाते हैं तो सरकार को क्या लगता है कि विपक्ष वाला ये सब सारा चीज़ करवा रहा है, है कि नहीं। तो विपक्ष वाला भी हम लोग को सपोर्ट करेगा, अभी भी कर रहा है कि चलो आंदोलन करो। लेकिन यही है दोस्तों कि अब करे तो क्या करे, आंदोलन करे कि इंतज़ार करें। बहुत सारे जो है दुविधाएं जो है माइंड में। तो ये सारे चीज़ हम देखें दोस्तों अभी कि किस तरह से हम लोग को मूर्ख बनाया जा रहा है 4 सालों से। और जितने भी पेपर कटिंग थे वही सब पेपर कटिंग के माध्यम से जो है हम लोग का माइंड डाइवर्ट होता है और लगता है कि अब आ जाएगा नियोजन, अब आ जाएगा नियोजन, अब आ जाएगी नियुक्ति। लेकिन नहीं दोस्तों, हम लोग को केवल और केवल मूर्ख बनाया जा रहा है। अब ठोस कदम उठाना पड़ेगा, हम लोग को एक यूनिटी लाना होगा। 1 लाख से प्लस विद्यार्थी बीटेट सीटेट एस्टेट पास हैं, उन सभी को एक बार पटना आना पड़ेगा और एक बार फिर से देखना पड़ेगा। इस सरकार को अगर झुकाना है, सरकार से नियुक्ति लेना है, सरकार से नियमावली छोड़िए ना, रिक्ति मांगिए पूरा, जितना भी अधिसूचना है जारी करो, है ना। डायरेक्ट फॉर्म भरने के लिए डेट दो कि कब से फॉर्म भराएगा। तो ये हम लोग को मांग होना चाहिए और एक डेट रखिए। ऐसे तो कहा जा रहा है कि 12 मार्च को डेट सब लोग रख रहा है, देखते हैं। अभी तो आज 8 मार्च है, 2-3 दिन में क्या अपडेट आता है फिर से मैं वीडियो बनाकर आपको बता दूंगा कि क्या होने वाला है, कब से ये आंदोलन होगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के वीडियो में इतना ही जानकारी था। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।